सरकार बहुत कोशिश कर रही है कि किसान पराली ना जलाएं इसके लिए क्रिशी विभाग की तरफ से लोगों को जागरुख भी किया जा रहा है और किसानों को सरकार की तरफ से पराली ना जलाने के लिए प्रती एकड के हिसाब से प्रोच साहन राशी भी दी जा रही है बावजोदिस के अंबाला में पराली जलाने के घटनाएं कम होने का नाम नहीं ले रही धान की फसल लगभग कट चुकी है लेकिन फिर भी जो धान की बचे हुए अफशेश हैं उनको अब भी किसान चला रही है जिसकी वजह से अंबाला की हवा भी जहरीली हो गई है अंबाला अग्रिकल्चर डीप्टी डारेक्टर जस्विंदर सिंग ने बताया कि पिछले चार वर्षों में जितने चालान कटे उतने इस एक सीजन में काटे गए है पराली को लेके हमारा लगबग 95% एरिया हर्वेस्ट हो चुका है अभी सिर्क 5% एरिया बचा है जो अमबाला फस्ट ब्लोक में ही है और यहां मोस्टली बास्मती किसान लगाते हैं और हाथ से कटाई चल रहे हैं अभी तक हमारे 165 जगें पर लोकेशन आई थी हर्षक से जो हमने वेरिफाई की है उसके इलावा 3,15,000 रुपे किसानों पर फाइन इंपोज किया है और दो एफाई आट भी है तो हमारा पुरा परियास है कि आगे आगजनी ना हो आज भी चीफ सेक्टरी साब ने वीसी ली थी तो उसमें भी हमने अशूर किया कि हम आगे इन किसेस को नहीं बढ़ने देंगे प्रशाशन का पुरा शहयोग मिला हुआ है अब जो हमने सिफ्टिंग कर दी क्योंकि हम बाला फस्ट ब्लोग की बचा हुआ है तो दूसरे स्टाफ की भी सिफ्टिंग हमने यहां कर दी वो लगातार 9 बजे से लेके शाम को 6 बजे तक फिल्ड में है सारा स्टाफ कोई भी कि यहां रहे तो कोई चुट्टी पे नहीं था सभी फिर्ड में थे और उशी के परिणाम है कि पिछली बाल से हमारे हां आग जनी कम हुई है और हम पिछली बाल से दोसों बहतर थे हम कोशिश करेंगे कि end of season तक यह दोसों से भी नीचे रहे आगा था लेकिन दो चलान मां पी थी उससे पिछले साल भी लेकिन चलानिंग और F.I.R. की प्रोसेस फर्स टाइम ही हुई है पहले कितने के रहते हैं तो पहले पिछले चार साल में ही चार लाक रुपए ही कठे हुए थे जो हमारा हैड बना हुआ है इसमें कमपंशेशन चार्ज का और इस बार इसी इस सीजन के तिन लाक पंदरा हजार रुपए अभी तक आच चुपा है